देखिए mathematics class nine exercise 13.2 इसका एट्थ क्वेश्चन है। ये कह रहा है in a hot water heating system, एक हॉट वाटर हीटिंग सिस्टम लगा हुआ है कहीं, ठीक है। तो there is a cylindrical pipe, तो उसमें एक पाइप है जो सिलेंड्रिकल पाइप है, ठीक है। लेंथ कितनी है, twenty eight centi twenty eight metre है। मान लीजिए इस टाइप का कोई पाइप है ऐसे, और जो इसकी लेंथ है, लेंथ जो है वो उसकी कितनी है, ट्वेंटी एट मीटर, ठीक है। तो वो लेंथ को हम एच मानेंगे, हाइट मानेंगे, ठीक है ना। और जो डायमीटर है, ये डायमीटर जो है वो कितना है, फाइव सेंटीमीटर। तो आर जो है वो क्या हो जाएगा, radius five upon two centimetre. अब यहाँ पे मीटर है तो इसको भी मीटर में चेंज करेंगे हम, तो यहाँ लिखेंगे हम सॉल्यूशन में, here R is equal to five upon two centimetre. One hundred centimetre में वन मीटर होता है, तो वन सेंटीमीटर में हंड्रेड का डिवाइड देंगे, यानी कि अब हम मीटर में चेंज करेंगे तो डिवाइड देना पड़ेगा हमें हंड्रेड का। तो R is equal to five upon two into hundred, ये अपॉन में हंड्रेड का हमने डिवाइड दिया तो ये मीटर में आ गया, ठीक है। इसको ऐसे ही रहने देते हैं, कैलकुलेशन करेंगे तो अब कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब हम आगे इसमें और क्या दिया है, वो एच दिया हुआ है, एंड लिख लेंगे, एच जो है वो ट्वेंटी एट मीटर दिया हुआ है, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं, आगे लिखा है इसमें find the total radiating surface in the system, कितना सरफेस रेडिएट करेगा, जितना उसका कर्व सरफेस एरिया होगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे कर्व सरफेस एरिया किसका लगेगा, सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया लगेगा, तो लिख देंगे टोटल रेडिएटिंग सरफेस, तो is equal to two pi R H. Two pi की value twenty two upon seven, R की वैल्यू ये रख देंगे हम five upon two into hundred, और एच की जो वैल्यू वो ट्वेंटी एट है, ठीक है। तो सेवन फोर या ट्वेंटी एट, ठीक है, और टू से ये टू कैंसिल कर दो, ठीक है। हंड्रेड तो डेसिमल लगा देंगे, पहले इंटू कर लेते हैं, ट्वेंटी टू का ट्वेंटी टू ऐसे ही रहने दो, फाइव फोर या ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो अपॉन हंड्रेड, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल कर दो तो क्या आ जाएगा फोर पॉइंट फोर, ये जीरो यहाँ से हटाएंगे ना, टेन हटाएंगे तो यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा, यहाँ फोर पॉइंट फोर मीटर का स्क्वायर, ठीक है। ये टोटल रेडिएटिंग सरफेस आ गया, यही पूछा था इसमें, ठीक है ना।